हमने अक्सर देखा है कि हमारे हाथ और पैर कभी कभार सुन्न हो जाते हैं, लेकिन कुछ समय बाद ही अपने आप सही भी हो जाते हैं और फिर हम उस सुन्नपन को भूल जाते हैं। लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। ये आदत आपको सबसे बड़ी मुसीबत में डाल सकती है। ऐसे ही छोटी सी दिखने वाली समस्या बहुत बड़ा रूप ले लेती है और इसलिए हो भी सकता है कि आपको कुछ बड़ी चीज़ हो जाए। एक ही दिशा में सोने या बैठने से सुन्नपन आता है क्योंकि नसों को पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं मिल पाता। लेकिन हम आपको एक स्थायी समाधान बताते हैं कि आपको क्या करना है जब ऐसी समस्या आए। तो आइए जानते हैं उस उपाय के बारे में। गर्म पानी में पैरों या हाथों को भिगोएं, उसमें थोड़ा सेंधा नमक मिला लें अच्छे परिणाम के लिए। तेल से मसाज करें हाथ और पैर को। आप दूध में शहद और हल्दी मिलाकर पिए। अगर आपकी समस्या फिर भी बनी है तो आप रोज़ाना व्यायाम करें ताकि आपके शरीर में सुन्नपन ना आए और आप स्वस्थ रह सकें और किसी बड़ी बीमारी को निमंत्रण न दें।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.